नमस्कार आई टेय अपडेट कोपा यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है अज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एकाउंटिंग सॉप्टेट टेली एर्पी 9 के बारे में टेली का प्रैक्टिकल वीडियो आज से हम स्टाट कर रहे हैं और टेली का फुरा कोर्स जो है स्रीज वाइस डेली हम इस यूट्यूब चैनल में डालेंगे तो आप लोग उसे गुजारी से अगर आपको टेली सीखना है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें तो टेली प्रेक्टिकल करने से पहले टेली से सम्मंदित कुछ विशेज जानकारी तेयोरी नौलेज होना अभशक है इसके लिए आज का मेरा ये वडियो है जो एक पाफ़ेंट में टाइप करके मैंने बनाया है आप लोग इसको हो सके तो कॉपी में नोट कर लें क्योंकि टेली प्रेक्टिकल करते समय आज का ये विडियो में दिया गया मेंटर बहुत ही इंपॉर्टेंट है और काम आने वला है तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेली ये आर्पी नाइट सिखने से पहले हमें जानना जरूरी है अकाउंटिंग क्या है अकाउंटिंग का संबन्द बिजनिस से है जो किसी संगठन की आर्थी घटनाओं को पहचानने मापने और लिख कर रखने की प्रतिया है वेपार में लेंदेन से जुड़े आर्थी ट्रांजेक्शन को क्रमानुसार प्रापसली घटनाओं से लिखने बर्गिगरीद करने शंक्षिप में बैक्त करने और उनके परिनामों को व्यक्का करने की कलाव एकाउंटिंग कलाव क्या है एकाउंटिंग हम क्यों सीखेंगे एकाउंटिंग कलाव निमन लिखित है हम एकाउंटिंग की साहिता से बिजनेस में कितने संपत्ती है ये जान सकते है हम एकाउंटिंग की साहिता से बिजनेस पर कितने रीन है ये जान सकते है हम accounting की साहता से business में लाव या हानी के कारुनों को जान सकते हैं हम accounting की साहता से business से सम्मंदी सभी प्रकार की transaction को लिख कर प्रभबशाली ढंग से प्रस्तूत कर सकते हैं बरतमान में प्रविग होने वाले कुछ accounting software के बारे में जानना भी जरूरा थे हैं टैली तो ही टैली के लिए लावा और भी दो चार आपको accounting software के बारे में knowledge होना ज़रूरी है कम से कम नाम क्या है एक नंबर में टैली ERP9 जो हम लोग सिख रहे हैं दूसरा में quick books जी एन यू cash, sap, fresh books, zero, my books, merg ERP9, आदी और भी बहु सार accounting software है लेकिन ये top 5 में जो accounting software चलता है इसी का list मैंने इसमें आप लोग को बताया निक्स्ट है smart accounting आप टैली के बारे में कुछ जनकरी हम लोग को रखना चाहिए टैली अविश्कर किस ने किया ठीक है ये जानना बहुत ज़रूरी है तो टैली के accounting software है टैली का अविश्कर सैमसंदर गईंका और भारत गईंका ने किया जिसका निर्मान सन 1988 में किया गया है जो टैली शॉलूशन प्राइबेट लिमिटेट भारत ये कंपानी तरह निर्मित है जिसका headquarter बेंगला और कॉनला टुक में है नेक्स्ट टैली एर्पी नाइन को इंस्टॉल करने के लिए आभशक hardware मेंग software क्या क्या चाहिए टैली जब हम लोग सिखेंगे तो टैली को इंस्टॉल करना भी सिखना बहुत ही जुरूरी है इसके लिए क्या क्या system requirements है ये भी जानना बहुत ही जुरूरी है तो इसके लिए processor क्या होना चाहिए Intel Pentium 4 या इससे अधिक होना चाहिए memory क्या होना चाहिए 256 MB RAM या इससे अधिक होना चाहिए hardics में खालिस्तन minimum 50 MB होना चाहिए data के रिलावा monitor regulation क्या होना चाहिए 124 गुणे 780 pixel या अधिक और एक चीज़ यहां पर मैं बताना चाहूँगा जो operating system यहां पर मैंने note ने किया तो मैं आप लोगों बता देता हूँ operating system जो है minimum XP होना चाहिए आज कल जो system आते है desktop होई या laptop उसमें मैं XP से advance याते हैं जैसे Windows 7, 10, 8 यह सब कुछ मिल जाता है तो tally आराम से आप चला सकते हैं निक्स्ट हम लोग को जानना जरूरी है यह tally सीखने account क्या है account किसी transaction का वो statement होता है जो किसी asset liability बेतन यह खर्च को प्रभावित करता है account किसी नाम से होता है जैसा laser laser के साथ इसका संबन मौत है जब आगे आप लोग practical करेंगे तो account और laser के बारे में आप लोग का जो concept है वो clear हो जाएगा नेक्स्ट है goods goods क्या है goods को business में नियमित और मुख्य रूप से खरीदा और बेचा जाता है कोई भी company जब business करता है तो किसी goods के उपर ही depend करते हैं नेक्स्ट है assets assets कीमती मुस्तुए होते हैं जो business के लिए अवश्यक होती है और business की संपत्य होती है जैसे furniture plant या land जो जमी है जमीन है company का जापे company बनाया गया यह सब company का assets है नमबर फोर में liabilities liabilities दूसरों के दोरा business को दी जाती है जैसे bank loan नेक्स्ट है capital capital या फूजी भी कह सकते हैं जो business के मालिक दोरा business में निवेश किया जाता है यह cash assets की रूप में भी होता है business के नुसर capital भी एक liability होता है नेक्स्ट दो चीज जानना बहुत जरूरी है debitor और creditor debitor क्या है जिस व्यक्ति से धन्नसी लेनी हो तो व्यक्ति हमारा debitor कहलाता है ऐसे व्यक्ति को हमने credit पर माल बेचा होता है सेवा दी जाती है या cash दिया जाता है तो वो हमारा debitor है next है creditor जिस व्यक्ति को हमसे धन्नसी लेनी हो ठीक है जिस व्यक्ति को हमसे धन्नसी लेनी हो तो वो व्यक्ति हमारा creditor कहलाता है जिस वैक्ति से हमने उधार माल खरीदा हो, यह सेवा ली हो या कैस लिया हो, तो वो हमारा क्या है क्रडीटर है, जो हमसे पैसा लेगा नेक्स्ट है बिजनेस टांजक्शन, यह एक वृत्य घटना है जो बिजनेस से सम्मधित होती है और जो बिजनेस में कमपानी की विद्धिय स्थिते पर पड़ता है लेजर, लेजर क्या है, लेजर एक बूप कि तरह होता है, जिसमें पार्सोनल, रियल और नमिनल अकाउंट, सभी अकाउंट होते हैं जिसका एंट्री जानल या सायक पुस्तिक में होती है नेक्स्ट है, कैस्ट टांजेक्शन, जो टांजेक्शन कैस में किया जाता है, उन्हें कैस्ट टांजेक्शन कहा जाता है नेक्स्ट है, क्रेडिट टांजेक्शन, जो टांजेक्शन क्रेडिट पर किया जाते है, उन्हें क्रेडिट टांजेक्शन कहा जाता है नेक्स्ट हम लोग टैली सिखने से पहले अकाउंटिंग के प्रकार या कोई भी अकाउंटिंग कूर्स करने से पहले आपको अकाउंटिंग क्या-क्या है वो आपको जानना बहुत जरूरी होता है accounting को सही तरीके से जाननी के लिए पहले accounting के प्रकार के बारे में जानना बहुत ही जुरुड़ी होता है जो निमन लिखेते हैं एक नमबर में है personal account सभी व्यक्ति, societies, trusts, banks और कंपणियों के खाते personal accounts होते हैं जैसे RAM account, Govind Sales account, SBI account आदि दो नमबर में है real account real accounts में सभी assets और goods account सम्मलित होते हैं जैसे cash account, furniture account, building account आदि नमबर त्री है nominal account nominal account में business से सम्मन्दी सभी आई और खर्च nominal accounts के अंतरगत आते हैं उधरन salary account, commission account, advertisement account, electricity, bill account, purchase account आदि तो account कितने प्रकार के हैं? account तीन प्रकार के है, personal account, real account और nominal account ये page जो है बहुत ही महत्तपून है accounting चैली यार्पिनाइन सिखने के लिए आपको ये तीन चीज जानना बहुत ही जरूरी है नेक्स्ट, accounts के golden नियम ये page का जानना बहुत ही जरूरी है ये page आप लोग note करके रखिए, इस वेशाली, golden rules जो होते है accounting का ये तीन प्रकार account में किस प्रकार से होते हैं debit और credit आपको क्या क्रडिट करना ये जानना बहुत ही जरूरी है तो इसको सही सही से आप लोग समझ ले और copy में note जरूर कर ले परस्नल अकांट में क्या होता है debit कौन होता है, the receiver और debitor, debitor जो पैसा receive करता है जिसको देना हो पैसा, वो हमारा debitor है ठीक है, और credit कौन है जो दे रहा है वो credit हो ठीक है, next real accounts में क्या होता है जो debit है, वो what's coming, क्या company में क्या आ रहा है ठीक है, company में क्या आ रहा है, वो debit होता है और company से क्या जा रहा है, वो होता है credit, ठीक है, company या पर मैंने बोल दिया है, accounts बोलना चाहिए डिविटर और एकंटसे क्या जा रहे है तो ग्झेटर और अक्उट से जा रहा है वो जाए relies होगा नेक्स्ट है नमीनल आकंट जांडोगर को में है कि आ है जा से अल एक्सपरेंस और ल्स होता ठीक है जिस एकाउंट से All Expense or Loss जो भी टांजेक्शन होता है मतलब किसी खाते से अगर expense और Loss जा रहा है तो वो हमारा debitor है ठीक है पूरी है अकाउंटिंग में तो आज के वीडियो वे बस इतना ही काल हम लोग टैडी कर प्रैक्टिकल स्टार्ट करेंगे कमपणी बनाना वाउचर बनाना लेजर क्रियेट करना एक काउंटिंग और इन्वेंटरी मेनेजमेंट दोनों चीज हम लोगो को पास लिवस में सिख यू